आज पाकिस्तान के पास एक बहुत बड़ा मौका है कि पूरी दुनिया को साबित करें कि पाकिस्तान क्या चीज है। पाकिस्तान Cricket टीम कभी भी कुछ भी कर सकती है। आज वो दिन है, आज वो मौका है। हाँ, अगर आपको पहले बैटिंग नहीं मिलती तब तो हम कुछ नहीं कर सकते, तब तो हम कह सकते हैं कि चलें ये हमारे नसीब में लिखा था। लेकिन अगर पाकिस्तान पहले बैटिंग करता है, पहले बल्लेबाजी मिलती है, टॉस जीत के बल्लेबाजी करते हैं या वो लोग टॉस जीत के आपको बैटिंग दे देते हैं, तो तब मैं समझता हूं कि पाकिस्तान को पूरी दुनिया को रॉन्ग साबित करना होगा। आज जो हर कोई ऑलरेडी डिसाइड कर चुका है कि न्यूजीलैंड आ रही है सेमीफाइनल के अंदर, हालांकि पाकिस्तान के पास एक आउटसाइड चांस है अगर पाकिस्तान इतने बड़े मार्जिन से जीत जाए, क्योंकि आज तक ऐसा हुआ नहीं, कोई जीता नहीं इतने बड़े मार्जिन से, इसलिए कह नहीं सकते। लेकिन हर चीज एक दफा शुरुआत होती ही होती है, कोई ऐसी चीज नहीं जो कभी ना हो सके, कभी भी कुछ भी हो सकता है। देखिए शाहरुख खान का डायलॉग है ओम शांति ओम में, वो कहते हैं कि अगर आप सच्चे दिल से किसी से प्यार करो, एक उसको चाहने की कोशिश करो, तो पूरी कायनात आपको उसको हासिल करवाने में लग जाती है। तो सच्चे दिल से आज पाकिस्तान टीम खेले, सच्चे दिल से खेले और जीत की तो नियत होनी चाहिए, साथ ही साथ बड़ी जीत की नियत होनी चाहिए। पाकिस्तान को आज पूरी दुनिया को प्रूफ करना पड़ेगा, इससे बड़ा मौका नहीं मिलना। देखिए बात बताऊं क्या है, आप बेशक क्वालिफाई नहीं करते, ना करें, लेकिन intent, I N T E N T, ये जो वर्ड है ना, ये बड़ा मायने रखता है। अगर आप ये दिखाएंगे ना तो जो आपके फैंस है ना, वो आपकी इस कामयाबी को भी कबूल करेंगे कि एटलीस्ट हमारे खिलाड़ियों ने इंटेंट शो की। तो पाकिस्तान को आज करनी पड़नी है, पहले बल्लेबाजी करे, किसी तरीके से साढ़े चार सौ बोर्ड पे लगा दें। क्या नहीं हो सकता? क्यों नहीं हो सकता? Anything can possible. Eden Garden का एवरेज स्कोर कम है, लेकिन आप उसको ज्यादा कर दें, ऐसा अटैक करें कि इंग्लैंड के बॉलर का बुरा हाल होके रह जाए। पाकिस्तान ने आज तक चार सौ नहीं बनाया, बना के दिखाएं। जब साउथ अफ्रीका चार सौ अट्ठाईस कर सकती है तो why not Pakistan, करके दिखाएं। करना होगा, हम करेंगे, हम करेंगे, हमें करना होगा, हमें उम्मीद नहीं छोड़नी। आज पाकिस्तानी टीम को फिर हम जिसको कहते हैं ना आखिरी दफा बैक करने जा रहे हैं। आपको सपोर्ट मिलती है, लेकिन आप लोग उसको यूटिलाइज करें, अपने फैंस को वो सपोर्ट के बदले में वो जो चाहते हैं उनको दें। एक दफा आप साढ़े चार सौ बोर्ड पे लगाएंगे, यकीन करें कि आपकी बॉलिंग में वो स्पार्क आ जाएगा खुद ब खुद ही। आप में वो इंटेंट है कि आप प्रेशर डालें और भूल जाए कि आपने साढ़े चार सौ किया है, आपने डेढ़ सौ किया और डेढ़ सौ को डिफेंड करें। कुछ भी हो सकता है Cricket के अंदर। हमने देखा है जब इंडिया दो दफा तीन दफा टीमों को पचास पचपन एटी थ्री पे ऑल आउट कर सकती है, तो why not Pakistan? हम तो कहने को नंबर वन बॉलिंग थे, जब ऑस्ट्रेलिया नब्बे पे ऑल आउट कर सकती है नीदरलैंड को तो why not Pakistan. जब इंडिया इंग्लैंड को 130 पे ऑल आउट कर सकती है तो why not Pakistan करेंगे। आज का मैच बहुत बड़ा मैच है ईडन गार्डन के अंदर, लेकिन सबसे पहले जो दुआ है ना वो यही है कि पाकिस्तान किसी तरीके से टॉस जीत जाए। और मेरी प्रिडिक्शन बिल्कुल पाकिस्तान, जैसे कि आप सब जानते हैं, मैंने कल ये भी कहा था कि मुझे लगता है पाकिस्तान डेढ़ सौ के मार्जिन से जीत जाएगा, लेकिन मेरी दिली ख्वाहिश है कि पाकिस्तान जो मार्जिन रिक्वायर है 275 का उसी से जीते और कोई मेडिकल आज हो जाए, इसी की उम्मीद है। पूरे मैच में आपके साथ जुड़े रहेंगे, हमें जरूर जिसको कहते हैं ज्वाइन कीजिएगा आज के पूरे दिन के लिए। फिलहाल के लिए इजाजत दीजिए, मैच के साथ आपके साथ दोबारा से जुड़ेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।